क्वेश्चन क्या है? If a sum of rupees three thousand five hundred forty is divided in three parts in a ratio of two ratio six ratio seven then the largest part will be. देखिए सिंपल क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि जो सम दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, three thousand five hundred forty rupees का, वो कितने पार्ट में डिवाइड है, वो तीन पार्ट में डिवाइड है, ठीक है ना, वो तीन पार्ट डिवाइड का सम है, ठीक है ना। तो इनका रेशियो क्या दिया हुआ है तीन पार्ट का, two ratio six ratio seven दिया हुआ है। कुछ नहीं करना है, ये रेशियो है ना, इनको कर लो ऐड, तो कितना हो जाएगा, छः और सात तेरह और दो पंद्रह, तो पंद्रह यूनिट क्या आ गया इनका रेशियो आ गया, ठीक है ना, इन जोड़ने के बाद इन रेशियो का। अब देखिए सम कर लिया तो पंद्रह यूनिट इक्वल टू क्या कर लो, जो सम कितना दिया हुआ है, सम दिया हुआ है कितना, three thousand five hundred forty, ठीक है ना, इतना दिया हुआ है। तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, वन यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, इसको डिवाइड कर लो, तो इसको डिवाइड करते हैं इधर पे, three thousand five hundred forty divided by fifteen, ठीक है ना, फाइव थ्री जा और फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी, ठीक है, थ्री वन जा थ्री, और ये कितने बार में जाएगा, टू जा और थ्री जा नाइन और सिक्स जा, तो कितना आ गया दो सौ छत्तीस क्या आ गया, वन यूनिट की वैल्यू आ गई, कितनी आ गई दो सौ छत्तीस, कितनी आ गई रुपये वन यूनिट की वैल्यू। क्वेश्चन ने क्या पूछा था क्वेश्चन में कि आपसे लार्जेस्ट पार्ट पूछा था, तो देखिए रेशियो क्या है, लार्जेस्ट लार्जेस्ट रेशियो क्या है, सेवन है, ठीक है ना। तो कुछ नहीं करना, क्या करना है, जो टू सिक्सटी थ्री है ना उसमें कर दो क्या इंटू सेवन का इंटू कर दो, तो कितना आएगा सेवन सिक्स फोर्टी टू, ठीक है ना, तो कितना होगा टू फोर कैरी, सेवन थ्री या ट्वेंटी वन और, और फोर, तो कितना हो गया फाइव आ गया, आ गया वन टू कैरी, ठीक है ना, सेवन टू या फोर्टीन फिफ्टीन और सिक्सटीन, तो कितना आ गया सिक्सटीन आ गया। तो लार्जेस्ट वैल्यू कितनी आ गई one thousand six hundred fifty two, तो आंसर कितना हो जाएगा अपना, इतना आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या है इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों।